नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of indian football. And सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे asian games के बारे में। जी हाँ गाइस, तो इंडिया की मुश्किल में यहाँ पे एक और बढ़ोतरी हो चुकी है। जी हाँ गाइस, क्योंकि यहाँ पे जो asian games की कमेटी है उन्होंने यहाँ पे ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दी है कि भाई ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जुलाई को यहाँ पे जो football के लिए यहाँ पे जो ग्रुप स्टेज के ड्रॉ है वो यहाँ पे अनाउंसमेंट किए जाएंगे। यानी कि इंडिया के पास अब 10 दिन से भी कम टाइम बचा है aiff के पास कि उनको यहाँ पे अपनी गवर्नमेंट से यहाँ पे और स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री से जो क्लियरेंस चाहिए वो लेना पड़ेगा, क्योंकि before the group stage draw ही आपको यहाँ पे अपना सबमिट करना पड़ेगा कि हम पार्टिसिपेट करना, करना चाहते हैं, उसके बाद ये नहीं हो सकता है। और यहाँ पे जो asian games की कमेटी है उन्होंने ये भी बोला है कि हम यहाँ पे 28 टीम्स को एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस, इस, इस बार के टूर्नामेंट में, और उसको 7 ग्रुपों में डिवाइड किया जाएगा, एक ग्रुप में 4 टीम रखी जाएगी। उसके अलावा यहाँ पे डेट्स की बात करें तो यहाँ पे जो football का गेम होगा वो यहाँ पे नाइनटीन्थ ऑफ सितंबर से स्टार्ट होगा और सेवन्थ ऑफ अक्टूबर तक चलेगा। तो थोड़ा सा वो अर्ली जो, अ, क्या बोलते हैं कि इनॉग्रेशन है वो डेफिनेटली ट्वेंटी थर्ड सितंबर को है, लेकिन उससे 3-4 दिन पहले ही यहाँ पे जो football का गेम है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो let's see कि यहाँ पे aiff कितना क्विकली रिएक्ट करता है इस सारी चीज़ में और कितना यहाँ पे जल्दी से वो क्या बोलते हैं कि स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री से और आईओए से यहाँ पे क्लियरेंस ले पाता है कि नहीं ले पाता, क्योंकि यहाँ पे आपको ऑफिशियल ड्रेस पहले यहाँ पे क्लियरेंस देना पड़ेगा और आपका फाइनल जो सबमिशन है into the Asian, Asian Games committee वहां पे करना पड़ेगा। Otherwise there is a no chance कि हमारी जो अंडर 23 टीम है वो इस बार asian games में पार्टिसिपेट करेगी। ये सिर्फ अंडर 23 मेंस टीम की बात नहीं है। जी हाँ गाइस, यहाँ पे वुमेन्स टीम भी यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगी क्योंकि वो भी अब करंटली यहाँ पे एशिया में इलेवंथ रैंक पे है, तो उसके भी चांसेस यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्लिम है कि वो भी पार्टिसिपेट करे। तो एक unfortunate event for the indian football की उनको यहाँ पे ड्यू टू this criteria वो इस बार की मेंस एंड वुमेन्स दोनों के लिए यहाँ पे क्या बोलते हैं कि asian games मिस करेंगे। Moving on to the second news, second news भी यहाँ पे बात करते हैं गाइस durand cup के बारे में। तो durand cup में भाई एक यहाँ पे सैड न्यूज आ रही है कि भाई जो मणिपुर से है वो इस बार एक भी क्लब यहाँ पे रिप्रेजेंट नहीं करेगा। जी हाँ गाइस, लास्ट टाइम हम सबको पता है कि ट्राओ एंड नेरोका ने दोनों ने रिप्रेजेंट किया था और मणिपुर का जिस तरह से indian football में मतलब रहा है कॉन्ट्रीब्यूशन और जितने प्लेयर वहां से खेलते हैं तो डेफिनेटली एक सैड पार्ट है। यहाँ पे नेरोका को durand cup ने क्या बोलते हैं इन्विटेशन भेजा था durand cup की कमेटी ने, लेकिन उन्होंने यहाँ पे ड्यू टू दी अनरेस्ट जो अभी मणिपुर में चल रहा है और उसके अलावा उसी के चलते यहाँ पे फाइनेंशियल इंस्टेबिलिटी बढ़ गई है, स्पॉन्सर पीछे हट गई है, तो इन सारी चीज़ों की बदौलत उन्होंने यहाँ पे, अ, पार्टिसिपेशन करने से मना कर दिया है। तो ये है कि यहाँ पे मणिपुर के जो जितने भी football फैंस हैं उनके लिए एक यहाँ पे सैड पार्ट है कि इस बार की durand cup में यहाँ पे मणिपुर से एक भी टीम रिप्रेजेंट करती हुई नहीं दिखेगी। उसी के साथ जो यहाँ पे हम, हम सबको पता है कि एक टीम यहाँ पे पार्टिसिपेशन के लिए बची थी, जो यहाँ पे आप बोल सकते हैं कि, अ, ग्रुप डी में कि वहाँ पे 3 टीमों को ही रखा गया था एफसी गोवा वाले ग्रुप में। वहाँ पे यहाँ पे, अ, न्यूज़ निकल के आ रही है कि यहाँ पे जो जम्मू कश्मीर की क्लब है डाउनटाउन हीरोज एफसी। जी हाँ गाइस, डाउनटाउन ने लास्ट सीजन आप देखिए कि आई लीग सेकंड डिवीजन में परफॉर्मेंस दिया था, तो उसको यहाँ पे Durand Cup की कमेटी ने फाइनलाइज किया है कि वो जो एक टीम बच रही थी, 23 टीमें हो चुकी थी, ट्वेंटी फोर्थ टीम यहाँ पे डाउनटाउन हीरोज एफसी होगी, जिसकी पूरी टीम में से 90% players are coming from Jammu Kashmir. So that's a great opportunity for Downtown Heroes FC के लिए कि एक नेशनल लेवल पे आपको रिप्रेजेंट करने का मौका मिलेगा और ISL और आई लीग के क्लब के सामने खेलने का मौका मिलेगा। तो दैट्स अ ग्रेट थिंग। और जम्मू कश्मीर से भी एक क्लब रिप्रेजेंट कर रहा है तो ये भी एक बढ़िया बात है। तो ये जो ट्वेंटी फोर्थ टीम थी जो बची हुई थी उसके रिगार्डिंग ये न्यूज़ निकल के आ रही है। Moving on to the another news is regarding इस ट्रांसफर एंड odisha FC ने भाई फाइनली यहाँ पे जो ईस्ट बंगाल के लेफ्ट बैक थे uh, उसको यहाँ पे भाई जेरी लालियानज़ुआला उसको यहाँ पे भाई कंप्लीट कर लिया साइनिंग। जी हाँ तो ओडिशा एफसी में उसका साइनिंग कंफर्म हो चुका है। उसी के अलावा यहाँ पे आइजेक को भी यहाँ पे ओडिशा एफसी ने 2026 uh, का तक का यहाँ पे एक्सटेंशन दे दिया है, जिनका मतलब last season as a midfielder काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस रहा था, तो वो भी यहाँ पे डिजर्विंग वन थे जिसको मतलब यहाँ पे एक्सटेंशन मिला है। तो that's it regarding guys Indian football news today guys, and I hope कि आपको वीडियो पसंद आया हो। Keep supporting Indian football, don't forget to like share subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।